अक्सर आपने बहरी राजियों में पैदा हुए चीकू का सवाद लिया होगा लेकिन हमीरपुर जिला में भी अब चीकू की खेती होना शिरू हो गई है चीकू को यहाँ काम्याब कर हमीरपुर जिला के कोटला गाम के पुर्शोतम सर्मा ने मिसाल पेश की है पुर्शोतम सर्मा ने बताया कि 15 वर्श पूरब उन्होंने पंजाब राजिया के आदमपूर से चीकू के पौदों को लगाने के लिए खरीदा था जिसमें से केवल एक पौदा ही काम्याब हो पाया है जो आज चीकू की बरपूर फसल दे रहा है जिसको लेकर पुर्शोतम तो यह ओ छ्याज़ दे वोओ के लिए जवाधार के भीडिया थे जह काम्याब कर चैसा ना जए प्यू कर दो पाया है जिता किसा अक्सर आपने चीकू को देश के बहरी राजियों में दिखा और बहरी राजियों में पैदा हुए फलों का जायका लिया होगा लेकिन ही माचल के किसान परशोतम सर्मा ने चीकू का पेर लगा कर मिसाल पेश की है आपको बता दें की चीकू भायरत में अमेरिका के उशन कटिवनी भाग से लाया गया था भायरत में चीकू मुख्यता गुजरात महरास्टर करनाटक तथा तमिल नाडू राजियों में इसकी बड़े पैमाने में खेती की जाती है लेकिन ही माचल एक थंडा परदेश है फिर उन्होंने 15 वर्ष पूर पंजाव राजिय के आदमपूर से कुछ चीकू के पौदे लाए थे लेकिन जिसमें से कड़ी देखवाल कर एक पौदा काम्याब हो पाया है जिसने दो वर्ष बाद ही फल देना शुरू कर दिया अब ये पेड पूरी तरह से फलों से लदालद ह हो चुका है जिसको देखकर हर किसी का मन ललचा जाए पुर्षोतम सर्मा ने बताया कि उन्होंने अपने बगीचे में डेवु आम संक्त्रे मौसमी आमलव अनेकों परकार के फलिये पौदे लगाए हैं कोई मेरे को शौंक था बागबननी का मैं बार अंदर जहां भी जाता था ट्राला था मेरे पास तो दुकानदारी के काम से जब भी कहीं जाता था कोई मेरे मतलोग का पौद्दा मेलता था मैं ले आता था और जो कुई कलम करने बाले पौद्दे हैं कुछ वो कलम भी मैं ख 15 साल का और जब मैं इसमें 4-5 साल का हुआ था जब इसको फ़ल लगना शुरू हो गया था अब इसमें इतना फ़ल लगता है कि ये इसकी जो डेनी है जोकर जमीन से लग जाती है और एक नौजवान आदमी को अगर मैं चार फ़ल दूं तो चार फ़ल खाने बहुत मुश्कल ह आदमी जो गयाष्टी देवी ने बताया कि उन्होंने हमिलपुर जिला मैं कहीं भी चीकूका प्रेड नहीं देखा लेकिन उनके पती ने ये पेड़ उगा कर मिश्दाल पेश की है जिसको लेकर उन्होंने खुशी चाहिर की है उनकी बहु अनीता कुमारी ने चीको के फल लगने पर खुशी चाहिर की है उन्होंने कहा कि चीको का पौदा उन्होंने ही माचल में कहीं नहीं देखा लेकिन उनके स्तसुर ने ये पौदा लगा कर मिश्दाल पेश की है पपपा जी ने बहुत से पड़े लगा है और इंका नाम है यहाँ जो हमारे गाम कोटला है कुछ टाइम में ये बड़े बड़े इससे भी बड़े हो जाएंगे